Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ कोमल और आप देख रहे हैं मेरा चैनल komal ki recipe। तो आज मैं बनाऊंगी घर पर बनने वाली homemade nut and Oreo chocolate, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी है। लॉकडाउन लगा हुआ है, बच्चे जिद कर ही लेते हैं, तो आप इसे बहुत ही इजीली जो है घर पर बना सकते हैं। नट है इसके अंदर, Oreo है, चॉकलेट है और इसको घर पे बनाना बहुत आसान है। तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले हम इंग्रेडिएंट देख लेते हैं कि हमें क्या-क्या चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ली है कंपाउंड चॉकलेट। ये आपको इजीली किसी भी ग्रोसरी शॉप पे मिल जाएगी, बहुत सस्ती। अ, काफी बड़ा पैकेट आता है, 150 या 125 समथिंग का। तो ये मैंने कंपाउंड चॉकलेट ले ली है। उसके बाद मैंने ले ली है थोड़े से बादाम। आप इसके जगह कोई भी नट ले सकते हैं, किशमिश ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो। थोड़ी सी मैंने ली है 2 चम्मच के लगभग मलाई। यहाँ पे Oreo बिस्किट का जो व्हाइट पोर्शन होता है, जो उसकी क्रीम होती है, उसे मैंने सेपरेट कर लिया है। और यहाँ पे मैंने ले लिए हैं बिस्किट। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक तवा ले लिया है, उसके ऊपर हल्का सा हमारे जो ये नट हैं, जो हमने बादाम लिए हैं, इसको हल्का सा मतलब क्रंची करेंगे, बिल्कुल हल्का सा सेकना है। क्योंकि आपने कभी नोटिस किया हो, जब भी हम सिल्क खाते हैं, कोई भी नट वाली चॉकलेट खाते हैं ना, उसके अंदर जो क्रंच होता है ना नट्स का, वो बहुत ही कमाल होता है। तो हम इसको हल्का सा सेकेंगे, बहुत ज्यादा नहीं, बिल्कुल हल्का सा कि हल्के से क्रंची हो जाए, क्योंकि डब्बे में रखे रखे हल्के से सॉफ्ट हो ही जाते हैं। तो इनको हल्का से एक एक्स्ट्रा क्रंच देने के लिए इनको हल्का सा हम सेक लेंगे। तो हमारे नट जो हैं हल्के से क्रंची हो गए हैं। अब हम इनको एक कटोरी में निकाल लेंगे। और अब इसी तवे के ऊपर हम अपने ये चॉकलेट का जो बाउल है इसको रख देंगे। आप चाहें तो डबल बॉयलर का भी यूज कर सकते हैं, या फिर आप सीधा जो है, अ, माइक्रोवेव में इसको मेल्ट कर सकते हैं। तो मैंने इस तरीके से रखा है, आप डायरेक्ट भी रख सकते हैं, बस थोड़ा ध्यान रखिए कि वो जले ना। और इसके अंदर डाल दी है ये मलाई, जिससे कि ये जलेगी भी नहीं और एकदम सॉफ्ट स्मूथ हमारा जो ये चॉकलेट का मेल्ट है ये बनकर रेडी होगा। तो इसको मेल्ट कर लेते हैं हम फटाफट। तो यहाँ पर हमारी जो चॉकलेट है वो अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। जैसे ही आपको लगे कि हल्की फुल्की जल रही है तो आप इसके अंदर 1-2 चम्मच दूध और ऐड कर सकते हो। और अभी इसी टाइम पे मैं इसके अंदर ये जो nuts हैं ये इन्हें भी ऐड कर दूंगी और गैस को एकदम सिम रखना है। तो ये अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, इसे अलग कर लेते हैं। और यहाँ पे जो हमने बिस्किट रखे थे इसके अंदर भी हम 2 चम्मच दूध ऐड करेंगे और इसको भी अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। बिल्कुल अच्छे से हम इसको भी मिक्स कर लेंगे इस तरीके से, ताकि ये भी एकदम स्मूथ हो जाए। तो यहाँ पर हमारी वाइट क्रीम भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब मैं एक लूंगी प्लास्टिक का बाउल, कोई भी बाउल आप ले सकते हैं। उसके नीचे एक पतली सी हम लेयर बनाएंगे चॉकलेट की, इस तरीके से।
आप किसी भी टिफ़िन बॉक्स के अंदर या किसी भी आइसक्रीम वाले जो मोल्ड आते हैं, उनके अंदर, किसी के भी अंदर आप इसको बना सकते हैं। कोई ऐसा नहीं है कि इसके लिए मोल्ड की ही ज़रूरत है। और अब मैं इसके अंदर ये जो मैंने बिस्किट रखे थे, इनको बिल्कुल छोटा छोटा क्रश करके हाथों से ही इसको फैला देंगे, क्योंकि हम बना रहे हैं Oreo वाली आइस, वो, सॉरी, क्या? चॉकलेट। <laughs> तो इसको हमने इसके अंदर डाल दिया है। अब एक लेयर और हम इस चॉकलेट की डालेंगे इसके ऊपर कि इसे हम अच्छे से कवर कर दें इससे। और यकीन मानिए ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, बहुत टेस्टी, क्योंकि अभी लॉकडाउन चला हुआ है, बाहर से चीज़ लाना पॉसिबल है नहीं, या फिर जाना भी सेफ़ नहीं है। और मेरा छोटा बच्चा है, दो साल का मेरा बेटा है, वो जैसे ही अपने फ़ोन में ना कार्टून देखता है ना, और कार्टून जब आइस ये खाते हैं, चॉकलेट खाते हैं या आइसक्रीम खाते हैं, तो उसको बड़ी मंचिंग होती है खाने की, वो बहुत चिड़चिड़ाता है कि नहीं मम्मा मेरे को भी, मेरे को भी। तो इस तरीके से तो मैंने उसके लिए बनाई है ये Oreo चॉकलेट। तो मुझे लगा आपके भी मेरे जितने छोटे छोटे बच्चे होंगे तो सबके लिए बनाई जाए। और एक लेयर इसके ऊपर हम और डाल देंगे लास्ट। काफी मोटे मोटे इसकी बार बनने वाली, क्योंकि हम इसकी कटिंग भी करेंगे। तो आप इस मत सोचना कि बहुत ही ज्यादा लेयरिंग हो गई है। ओके, लेयरिंग बहुत ज्यादा हो गई है तो, क्योंकि हमें इसकी कटिंग करनी है। जैसे बार कटिंग करते हैं ना हम, जैसे कि मार्केट में जो चॉकलेट आती है बार की शेप में, उस उसी शेप में हम इसकी पतली पतली सी कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए, इसको अभी हमने एक बार फिर अच्छे से कवर कर लिया है। और इस बार इस पे हम जो ये वाइट चॉकलेट वाला जो पार्ट होता है, इसको अच्छे से लगा देंगे इस तरीके से। और अब जो ये हमने वाइट सॉस बनाया था वाइट चॉकलेट का, इसको इसके ऊपर स्प्रेड करेंगे। और एक लेंगे टूथपिक, उससे कैसे भी हम इसके अंदर डिजाइन कर देंगे। ये देखिए। और अब हम इसको सेट होने के लिए 10 मिनट के लिए पहले अंदर रखेंगे, उसके बाद इसकी कटिंग करेंगे, उसके बाद इसको सेट होने के लिए छोड़ेंगे। तो मैं इसको 10 मिनट के लिए फ्रिज में रखकर आती हूँ। तो 10 से 15 मिनट हो चुकी हैं। अब हम इसके इसमें इस तरीके से कट लगा देंगे, ताकि जब हम इसे डीमोल्ड करें तो ये बहुत ही इजीली हो जाए। और ये थोड़ा सा ना टाइट इसलिए हो रहा है क्योंकि इसके अंदर बिस्किट है ना, तो उनको कटिंग करने में। तो यहाँ पे मैंने इसकी इस तरीके से कटिंग कर दी है। और अब हम इसको दोबारा जो है फ्रिज में रख देंगे अच्छे से टाइट वाला सेट होने के लिए, क्योंकि अभी ये इतनी टाइट सेट नहीं हुई है। तो इसको टाइट सेट करने के लिए फिर दोबारा फ्रिज में रखते हैं और फिर इसको करेंगे डीमोल्ड।
तो ये देखिए मेरी जो चॉकलेट है बन चुकी है और इसे मैंने डीमोल्ड कर लिया था। और ये दो पीस और थे इसके अलावा, बट वो मेरे हस्बैंड ने और मेरे बेटे ने ना, मैं तो इसको निकाल के इधर उधर गई, उन्होंने दो पीस खा लिए, तो जितने हैं अभी उन्हीं से काम चलाते हैं। तो ये देखिए हमारी Oreo चॉकलेट बनकर रेडी हो चुकी है। Oreo और नट देखिए आपके, आपको इसके अंदर नट भी दिखाई दे रहे होंगे। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है। तो चलिए इस वीडियो का करते हैं अब यहीं पर एंड। कल मिलेंगे एक और नई इंटरेस्टिंग अच्छे से वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय टाटा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साइड में जो बेल आइकन है उसको दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच सके।